मेरट की STF यूनिट को एक बड़ी सफलता उस वक्त मिली जब मेरट के कैंट्र एलवे स्टेक्शन के पास एक संदिक्त यूवक को STF यूनिट ने हिरासत में लिया और उसके बाद सदर थाना लाकर उस व्यक्ति से कड़ी पूछताच की पूछताच के दोरान बेहद जोकाने वाला सच सामने आया पूछताच में आरोपी मुहमत इजाज ने बताया कि वह पिछले दो साल से ISI के साथ मिलकर काम कर रहा है इजाज ने बताया कि वह ISI के लोगों से स्काइप और मेल के जरीए बात चीत करता था पकड़े गए आरोपी ने यह भी कबूल किया कि ISI के लोग उसके परिवार को हर माह 40,000 रुपे देंगे और उसकी बेहन की शादी में होने वाला सारा खर्च भी ISI के लोग उठाएंगे SDF यूनिट ने पकड़े गए ISI एजन्ट से भारतिय सेना से सबंदित गोपनिय दस्तावेज भी बरामत किये एजन्ट के पास से सेंट्रल बेंक ओफ इंडिया के ATM कार्ड, पाकिस्तान का पहचान पत्र, विबिन कंपनियों के SIM कार्ड, लेप्टॉप, मोबाइल, फर्जी आधार कार्ड और बंगाल का फर्जी वोटर आईडी कार्ड भी बरामत किया गया पकड़े गया आरोपी ने यह भी बताया कि वो पाकिस्तान के इस्लामबाद का रहने वाला है, पिछले कुछ दिनों से बरेली में रहकर ISI के साथ काम को अंजाम दे रहा था